जहां पर आखरी चरण में कल पाटली पुत्र में मतदान होने जा रहा है जहां से लालू की बेटी मीशा भी चनावी मैदान में है लेकिन इस बार पाटली पुत्र मीशा भारती की बजाए मनेर के लड्डू की वज़े से चर्चा में है बिहार के मनेर में लड्डू तयार है नेताजी लड्डू खाने के लिए चार जून के नतीजों का इंतजार कर रहे हैं लेकिन जनता मनेर के लड्डू की मिठास का इंतजार करने के मूड में नहीं है मनेर में नौन स्टॉप लड्डू चन रहे हैं और दुकानों में खरीदारों का जमावणा ऐसा जुट रहा है कि पलक जपकते ही स्टॉल खाली हो रहे हैं दरसल हफते भर पहले पीम मोदी पाटली पुत्र में बीचेपी उमिद्वार राम कृपाल यादव के लिए जनसभा करने पहुँचे थे इसी लोग सबाक्षित्र में एक जगा है मनेर जिसके लड्डू विश्व प्रसिद्धे और पीम मोदी ने भी मंच से इसका जिक्र कर दिया पीम मोदी के जिक्र के बाद मनेर के लड्डू की डिमांड बढ़ गई दूर दूर से मनेर के लड्डू के लिए औरडर आने लगे बाकाइदा एंडिये और इंडिया गडवंदन की तरफ से जीत की खुशी बनाने के लिए मनेर के लड्डू खिलाने की बाद कही जा रही है मनेर पाटली पुत्र लोग सभा सीट के अंतरगत आता है यहां से मीसा भारती उम्मीदवार हैं जो दो बार यहां से चुनावार चुकी है लेकिन इस बार पाटली पुत्र में मीसा से ज्यादा चर्चा मनेर के लड्डू की है यूं तो मनेर के लड्डू पहले से ही काफी लोग प्रिये हैं अभिनिता आमिर खान से लेकर कई सितारे यहां लड्डू की मिठास चक चुके हैं लेकिन पी-म मोदी के बयान ने मनेर के लड्डू को लोग प्रियता के नए मकाम तक पहुचा दिया है ब्यूर रिपोर्ट जी मीडिया